अगर मैं army या SSC GD में कांस्टेबल या ट्रेड्समैन भर्ती होने के बाद स्पोर्ट कोटे से अपने देश के लिए और अपने गांव के लिए कुछ करना चाहता हूँ, अपने देश का और अपने गांव का नाम ऊंचा करना चाहता हूँ, अगर ये सवाल आपके मन में है दोस्तों तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आई है। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के अपने यूट्यूब परिवार में। आज का वीडियो दोस्तों बेसिकली होने वाला है स्पोर्ट कोटे से अगर आप army या SSC GD में आगे बढ़ना चाहते हो, कुछ करना चाहते हो दोस्तों, तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो वीडियो को पूरा देखिए। देखिए दोस्तों, अगर आप जैसे ही भर्ती होने के बाद किसी यूनिट में जाते हो, अगर आपके पास कोई स्पोर्ट का, नेशनल का, डिस्ट्रिक्ट का या स्टेट लेवल का कोई भी सर्टिफिकेट आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों। आपको बस वहाँ पर जैसे ही आपको जिस किसी गेम में रुचि है वहाँ पर आपको पूछा जाएगा, तो आपको बिल्कुल आपके निसंकोच बताना है कि आपको किस गेम में रुचि है, आप किस गेम में अच्छा कर सकते हो। आपके गेम को देखते हुए वहाँ पर आपका एक छोटा सा टेस्ट लिया जाएगा। अगर आप वो क्वालिफाई करते हो तो आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, आपको अच्छी डाइट मिलेगी, आपको अच्छा रहन सहन, बिल्कुल आपको मतलब अलग से एक sportman के तौर पर वहाँ पर काम करना होगा। अच्छा आपको समय मिलेगा अपने वर्क के लिए, अपने काम के लिए, जिस कोटे से आपने रुचि दिखाई है आपको वहाँ पर अच्छा ट्रेन किया जाएगा। और आप जैसे ही आगे बढ़ते जाओगे दोस्तों तो आपको अपने नेशनल से भी खेलने का मौका मिलेगा। आपको बता दूं एज ए एग्जाम्पल के तौर पर, तो आपने भाग मिल्खा भाग की मूवी तो देखी होगी, जिसमें हमारे फ्लाइंग सिख यानी मिल्खा सिंह को आपने आ, कितने अच्छे परफॉर्म करते हुए वहाँ पर देखा होगा, जैसे कि मूवी में दिखाया गया है। आपको बता दूं दोस्तों, मिल्खा सिंह हमारे जो हमारे देश के बहुत ही अच्छे sportman रह चुके हैं। उनको एज अ कांस्टेबल भर्ती हुए थे और अच्छी ऊंची रैंक से वो रिटायर्ड हुए थे। एज अ स्पोर्ट कोटे से उन्होंने अपने नाम, अपने देश का नाम ऊंचा किया था। और इसी के साथ अभी लेटेस्ट आपको एक नाम बताऊं तो वो है अविनाश साबले का, जो बहुत ही अच्छे रनर है और अपने देश का नाम ऊंचा कर रहे हैं और उनका अभी हाल ही में Olympic में भी सिलेक्शन हो चुका है। तो आप भी दोस्तों बिल्कुल अगर आप में हुनर है तो आप बिल्कुल स्पोर्ट कोटे से आगे बढ़ सकते हो। आपको army में अच्छी प्रमोशन भी मिलेगी और इसी के साथ आपका और आपके देश का नाम, आपके गांव का नाम भी ऊंचा होगा। अगर आप बिल्कुल army या SSC GD से स्पोर्ट कोटे से आगे बढ़ना चाहते हो तो आपको पूरी वहाँ पर अपॉर्चुनिटी है। आप जैसे सिविल अगर आप डिस्ट्रिक्ट से या स्टेट से अगर आप सिविल अगर फाइट करते हो तो आपको टफ फाइट करनी होगी आगे बढ़ने के लिए। बहुत सी कंपटीशन है sports से। लेकिन अगर आप army SSC GD join करने के बाद स्पोर्ट कोटे से आगे बढ़ते हो तो आप बहुत आगे तक जा सकते हो। आप में अगर वो हुनर है, आपको बहुत कम कंपटीशन का सामना करना पड़ेगा। जैसे कि आपको नीरज चोपड़ा का भी नाम आपको जो अभी भाला फेंक में आपने सुना होगा, जिन्होंने अभी देश के लिए बहुत से मेडल भी लाए हैं। अभी अभिनव बिंद्रा भी है। कई सारे जो आपको देखने को मिलेंगे जो कि army से आगे बढ़कर अपने देश का, अपने गांव का नाम जिन्होंने रोशन किया है। दोस्तों आशा करता हूं आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपका फौजी भाई आपके लिए ऐसी ही मोटिवेशनल जानकारी लाते रहता है। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली किसी वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।